आज मैं आपको शॉपिंग बैग और पुरानी कतरन का यूज़ करके बहुत ही यूज़फुल चीज़ बनाना सिखाऊँगी। तो देखिए, ये है शॉपिंग बैग। पहले इसे हम इस तरीके से कट करके और जितना पार्ट हमें चाहिए उतना हम निकाल लेंगे। तो देखिए, मैंने शॉपिंग बैग के दोनों पार्ट कट कर लिए हैं। अब इसे ओपन करूँगी। तो मैं इसे डबल ही यूज़ कर रही हूँ, इसलिए इसे बीच से कट नहीं कर रही हूँ। अब ये है कपड़ा। तो इसके ऊपर शॉपिंग बैग को रखूँगी और जितना बड़ा हमारा ये शॉपिंग बैग है उतना ही कपड़ा कट कर लूँगी। कपड़े को हम डबल लेंगे। अभी इसका क्या मेज़रमेंट होगा आगे मैं आपको बताऊँगी। अभी मैंने इसे नाप नहीं किया है क्योंकि जो शॉपिंग बैग का साइज़ है वही मैंने लिया है। अब हमें एक कपड़े को रखना है, फिर ये शॉपिंग बैग के डबल पीस मैंने एक साथ रख दिए हैं और इसके ऊपर दूसरे कपड़े को रखेंगे। अब इसे हमें अच्छे से पिनअप कर लेना है और चारों तरफ से स्टिच करके इसमें बीच में भी स्टिचिंग लगा लेनी है, जैसे हम हर बैग में लगाते हैं या और भी चीज़ों में मैंने आपको लगाना बताया है। वीडियो को स्किप करके नहीं देखना है, सब्सक्राइब करना है मेरे चैनल Stitching Professor को, बेल आइकन को प्रेस करना है ताकि आपको मिलती रहे मेरे हर वीडियो की नोटिफिकेशन। तो देखिए, इस तरीके से हमने रेडी कर लिया। अब इसके कॉर्नर पे हमें थोड़ा-थोड़ा सा गैप देते हुए इस तरीके से लेस लगा लेनी है। तो ऐसा नहीं है कि आपको लेस लगानी है, यदि आपके पास है तो आप लगाइए, अदरवाइज़ आप स्किप भी कर सकते हैं। वैसे मैं आपको बोलती हूँ, पुरानी साड़ियों की लेसेस निकाल के उसे वेस्ट मत कीजिए, अपने पास संभाल के ही रखिए। अब देखिए, इसकी विड्थ है नाइन एंड हाफ और लेंथ है इसकी ट्वेल्व एंड हाफ। अब हम लगाएंगे इसमें जिप। तो देखिए, ये है जिप और हमें किस तरीके से लगाना है, इसे हमें सीधी साइड जिप को उल्टा रखना है और इसे इस तरीके से यहाँ पर स्टिच लगा लेना है। अब इसे पलट के ये वाला जो पार्ट है उसे अंदर की साइड फोल्ड कर देंगे और फिर इसके ऊपर भी स्टिच कर लेंगे। नहीं तो क्या होता है, जिप अपन जब ओपन करते हैं या क्लोज करते हैं तो उसमें इसके धागे फंसते हैं, इसलिए इसे पलट के सिलना बहुत ज़रूरी है। जब इसे दोनों साइड से स्टिच कर लेंगे तो इस तरह से जिप लगा के और इसे हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे और इसका जो सेंटर पॉइंट है यहाँ पर हम एक कट का निशान लगाएंगे। तो ये कट का निशान हमें दोनों साइड लगाना है। इस चीज़ को आप बहुत ध्यान से देखिएगा। बैग की फिनिशिंग सारा इसी पे डिपेंड करती है और बैग का शेप भी इसी पे डिपेंड करता है। तो देखिए, हमने ये दो कट लगा लिए हैं दोनों साइड। हमने जो कट लगाया है उसको जिप से मिलाते हुए इस तरीके से पूरा हम स्टिच कर लेंगे। यहाँ पर पहले हम एक पिन लगा देंगे ताकि ये इधर उधर नहीं हो, क्योंकि ये ज़रा सा भी तिरछा हुआ तो बैग का पूरा शेप बिगड़ जाएगा। अब स्टिच करने के बाद में इसके चारों कॉर्नर पे वन बाय वन का एक छोटे छोटे से बॉक्स बना लेंगे और इसे कट कर लेंगे। बहुत आराम से कीजिएगा, बिल्कुल भी इसमें परेशानी की ज़रूरत नहीं। बहुत सुंदर बैग बन के तैयार होगा।
अब हमें इसे इस तरीके से पकड़ लेना है और ये जो बीच की सिलाई है तो इसके एक एक पार्ट को दोनों अपोजिट डायरेक्शन में फोल्ड करके इसके ऊपर स्टिच कर लेना है। तो देखिए, मैंने चारों तरफ से इसे स्टिच कर लिया। अब जिप ओपन करेंगे और इस बैग को सीधा कर लेंगे। तो इस तरीके से पुराने शॉपिंग बैग कतरन का यूज़ करके प्रोफेसर ने बहुत ही सुंदर और यूज़फुल बैग बनाना सिखा दिया। ये मल्टीपर्पज़ है। जी हाँ, आप इसमें पेन, पेंसिल, मेकअप का सामान, शेविंग का सामान कुछ भी रख सकते हैं। तो बना दिया ना प्रोफेसर ने वेस्ट को बेस्ट। वीडियो कैसा लगा फटाफट से कमेंट करके बताइए, क्योंकि मैं वेट करती हूँ आपके कमेंट्स का। यदि आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हाँ, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर कीजिएगा ताकि मेरे आसान से टिप्स के सभी को बेनिफिट मिल सकें।